नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेगी आज दिन भर की 20 बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking News अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। पटना में बिहार के मुख्यमंत्री पर हमला, माल्यार्पण करने गए नीतीश को युवक ने पीठ पर मारा मुक्का, भीड़ पीटने लगी तो मुख्यमंत्री ने खुद लोगों को रोका। जी हां दोस्तों, बिहार के सीएम नीतीश कुमार की सुरक्षा में बड़ी चूक देखने को मिली है। पटना के बख्तियारपुर में एक कार्यक्रम के दौरान युवक ने पीछे से आकर सीएम को मुक्का जड़ दिया। सीएम की सुरक्षा में मौजूद पुलिसकर्मियों ने युवक को हिरासत में ले लिया। युवक की पहचान बख्तियारपुर के शंकर के रूप में हुई है। सीएम नीतीश कुमार दो दिवसीय निजी दौरे पर बाढ़ लोकसभा क्षेत्र के भ्रमण पर हैं। यहां वे अपने पुराने सहयोगियों से भी मिल रहे हैं। दोस्तों, रविवार शाम सीएम बख्तियारपुर में शीलभद्र की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर रहे थे, तभी भीड़ से निकलकर शंकर सिक्योरिटी गार्ड के सामने से होकर मंच पर पहुंचा और पीछे से सीएम नीतीश कुमार पर हमला कर दिया। घटना के बाद एक क्षण के लिए सीएम घबरा गए, हालांकि तुरंत उन्होंने खुद को संभाला। उनकी सुरक्षा में तैनात पुलिसकर्मियों ने युवक को पीटना चाहा तो सीएम ने मना कर दिया। पुलिस फिलहाल युवक से बख्तियारपुर थाने में पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है कि युवक की सोने चांदी की दुकान है, पत्नी ने उसका साथ छोड़ दिया है, इस कारण भी वह परेशान रहता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में कोरोना के इकहत्तर नए मामले, पिछले 24 घंटे में एक मरीज की मौत। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस की महामारी की रफ्तार राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में सुस्त पड़ गई है। दिल्ली में कोरोना वायरस से संक्रमण के इकहत्तर नए मामले सामने आए। पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से संक्रमण के कारण एक मरीज की मौत भी हुई। दोस्तों ताजा आंकड़ों के साथ ही दिल्ली में अब कोरोना के एक्टिव मामलों की तादाद 448 हो गई है। दिल्ली सरकार की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक इस अवधि में कुल तेईस हजार पैंतालीस सैंपल की जांच की गई। इनमें से इकहत्तर सैंपल्स की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। पिछले 24 घंटों के दौरान कुल छियासी संक्रमित कोरोना को मात देकर पूरी तरह से स्वस्थ भी हो चुके हैं। हालांकि दोस्तों इस अवधि के दौरान एक कोरोना संक्रमित की मौत भी हुई। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, वीरभूमि हिंसा में नया मोड़, सीबीआई ने तृणमूल नेता से सवाल किए, 22 पर केस, ममता बोली ये पूरी घटना ही है साजिश। जी हां दोस्तों, वीरभूमि हिंसा मामले में सीबीआई ने 22 लोगों को आरोपी बनाया है। एजेंसी ने टीएमसी के ब्लॉक अध्यक्ष अनारुल हुसैन से पूछताछ की। वहीं बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने एक बार फिर से वीरभूमि हिंसा के पीछे किसी की साजिश होने की बात कही। उन्होंने कहा कि मुझे अभी भी लगता है कि इस हिंसा में किसी की साजिश है, जो भी हुआ उसमें टीएमसी की कोई भूमिका नहीं है। सीबीआई मामले की जांच कर रही है, ये अच्छी बात है, पूरे मामले की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, लेकिन अगर एजेंसी मामले में सिर्फ भाजपा के निर्देशों का पालन करेगी तो हम विरोध करने के लिए तैयार हैं। बंगाल सीएम ने कहा कि ऐसी कई घटनाएं उत्तर प्रदेश, दिल्ली, कर्नाटक, त्रिपुरा और असम में हो चुकी है, लेकिन वहां की सरकार ने टीएमसी कार्यकर्ताओं को घटनास्थल तक पहुंचने नहीं दिया, जबकि हमने बीरभूमि हिंसा के बाद किसी भी पार्टी को पीड़ित परिवारों से मिलने से नहीं रोका। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अब फोन पर नहीं सुनाई देगी कोरोना संदेशों की कॉलर ट्यून, जानिए क्या है वजह है। जी हां दोस्तों, कोरोना महामारी की शुरुआत के समय से दूरसंचार प्रदाताओं द्वारा कोविड 19 के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कॉल से पहले निर्धारित घोषणाएं जल्द ही इतिहास बन सकती है। बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लगभग दो वर्ष बाद सरकार अब कॉल से पहले कोविड 19 संदेशों को हटाने पर विचार कर रही है। दोस्तों, सरकार को कई ऐसे आवेदन मिले हैं जिसमें कहा गया है कि ये संदेश अपने उद्देश्य को पूरा कर चुके हैं और कई बार आपात स्थिति के दौरान महत्वपूर्ण कॉल में देरी होती है। आधिकारिक सूत्रों ने कहा कि दूरसंचार विभाग ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को पत्र लिखकर कॉल पूर्व इन घोषणाओं और कॉलर ट्यून को हटाने का अनुरोध किया है। उसने cellular operators association of India के साथ-साथ मोबाइल ग्राहकों से प्राप्त आवेदनों का हवाला दिया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पाकिस्तान इस्लामाबाद की रैली में प्रधानमंत्री इमरान खान का ऐलान, कहा पांच साल पूरे करूंगा, नहीं दूंगा इस्तीफा। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान में बड़े सियासी संकट के बीच प्रधानमंत्री इमरान खान ने अपने इस्तीफे की चर्चाओं पर पूर्ण विराम लगा दिया। रविवार को इस्लामाबाद में हुई रैली को संबोधित करते हुए इमरान खान ने कहा कि वो पांच साल पूरा करेंगे और इस्तीफा नहीं देंगे। रैली के दौरान इमरान खान ने कहा कि लोगों के विकास के लिए मैं सियासत में आया था। इमरान खान ने कहा कि जब हम पांच साल पूरा करेंगे तो सारा मुल्क देखेगा कि कभी इतिहास में दूसरी किसी सरकार ने उतनी गरीबी कम नहीं की जितनी हमने की। उन्होंने कहा कि मैं 25 साल पहले राजनीति में एक ही चीज के लिए आया था और वो ये थे कि पाकिस्तान जिस नजरिए के साथ बनाया गया था उसे आगे बढ़ा सकूं। उन्होंने कहा कि जो काम हमने तीन साल में किए हैं वैसे काम हमसे पहले किसी ने नहीं किए। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, इमरान खान की सरकार के खिलाफ विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लेकर आया है जिस पर कल वोटिंग की जाएगी। विपक्षी दलों के नेशनल असेंबली सचिवालय में 8 मार्च को एक अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दिए जाने के बाद से पाकिस्तान में सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। नोटिस में आरोप लगाया गया है कि प्रधानमंत्री इमरान खान नीत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी देश में आर्थिक संकट और बेहताशा बढ़ती महंगाई के लिए जिम्मेदार है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सरकार ने लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस होल्डर्स को दी सुविधा, इकतीस मई तक रहेगी आपके लाइसेंस की वैलिडिटी। जी हां दोस्तों, अगर आप दिल्ली में रहते हैं और आपने लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस बनवाया है तो यह खबर आपके काम की है। दरअसल दोस्तों, दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस धारकों को बड़ी राहत देते हुए लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस की वैलिडिटी को बढ़ाने का फैसला किया। अब सरकार ने इसकी वैलिडिटी को 31 मार्च 2022 से बढ़ाकर 31 मई 2022 कर दिया है।
दोस्तों, सरकार कोरोना के केस को देखते हुए साल 2020 से लगातार इसकी वैधता बढ़ाती रही है। पहले इस साल 2022 के 31 जनवरी से बढ़ाकर 31 मार्च तक किया गया था। अब सरकार ने लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस की वैधता को 31 मई तक के लिए बढ़ा दिया है। इसके बाद दोस्तों, अगली बड़ी खबर, पैरासीटामोल समेत करीब 800 दवाएं हो जाएंगी महंगी। 1 अप्रैल से कीमतों में 10% का इजाफा। जी हां दोस्तों, सेहत को दुरुस्त रखने के लिए दवाओं की जरूरत होती है, खास तौर से आवश्यक दवाओं की जरूरत तो एक प्रकार से होती ही है। हर कोई चाहता है कि आवश्यक दवाओं की कीमतों में इजाफा ना हो, लेकिन दोस्तों आने वाले महीने की पहली तारीख यानी कि 1 अप्रैल से करीब 800 जरूरी दवाओं में करीब 10% की वृद्धि हो सकती है। इसका अर्थ यह है कि आप सबको इन सब के लिए अब ज्यादा कीमतें चुकानी होंगी। दरअसल दोस्तों, हाई ब्लड प्रेशर, बुखार, हृदय रोग, त्वचा रोग के उपचार में इस्तेमाल होने वाली दवाओं पर महंगाई की मार पड़ने वाली है। अप्रैल से दर्द निवारक और एंटीबायोटिक फिनाइटोइन सोडियम, मेट्रोडाइजोल जैसी जरूरी दवाओं पर भी असर दिखेगा। केंद्र सरकार ने शेड्यूल्ड ड्रग की कीमतों में वृद्धि को हरी झंडी दिखा दी है। एनपीपीए का कहना है कि इन दवाओं के दाम थोक महंगाई दर डब्ल्यूपीआई के आधार पर की गई है। कोरोना महामारी के बाद से फार्मा इंडस्ट्री दवाओं की कीमत बढ़ाए जाने की लगातार मांग कर रही थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सस्ती होगी हवाई यात्रा, इंडिगो ने शुरू की 100 फ्लाइट्स। जी हां दोस्तों, हवाई यात्रियों के लिए खुशखबरी है। अब आपको हवाई यात्रा करने में और आसानी होगी। दरअसल दोस्तों, इंडिगो एयरलाइन 27 मार्च से प्रमुख शहरों के लिए 100 घरेलू उड़ानें शुरू कर रहा है। इंडिगो ने इसकी जानकारी दी है। इससे पहले दोस्तों इंडिगो ने अपने बयान में कहा कि गर्मियों के लिए तैयार यात्रा कार्यक्रम के तहत वह 27 मार्च से 20 मार्गों पर उड़ानें शुरू करेगी। इतना ही नहीं, कंपनी 6 अन्य हवाई मार्गों पर अपनी फ्लाइट्स दोबारा शुरू करेगी। इसके अलावा इंडिगो ने प्रयागराज और लखनऊ के बीच रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत भी हवाई सेवाएं शुरू करने की बात कही है। दोस्तों इंडिगो के मुख्य रणनीति एवं राजस्व अधिकारी संजय कुमार ने अपने एक बयान में बताया कि नई उड़ानें शुरू होने से इंडिगो का हवाई परिचालन मजबूत होगा और यात्रियों को बेहतर सुविधाएं मिलेंगी। कंपनी यात्रा की मांग के अनुसार नए हवाई मार्गों पर उड़ान जारी रखेगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमरनाथ यात्रा 2022 इस दिन से शुरू हो जाएगी अमरनाथ यात्रा, जानिए क्या है गाइडलाइंस। जी हां दोस्तों, अमरनाथ यात्रा का इंतजार कर रहे यात्रियों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। इस साल अमरनाथ यात्रा 30 जून 2022 से शुरू होगी। इस बात की जानकारी रविवार को जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल के कार्यालय ने दी है। दोस्तों उपराज्यपाल कार्यालय ने बताया है कि यात्रा कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन करेगी। अमरनाथ यात्रा 43 दिनों तक चलेगी, जिसका अंतिम दिन रक्षाबंधन का होगा। दोस्तों कोरोना महामारी की वजह से 2 साल तक बंद रहने वाली अमरनाथ यात्रा 30 जून से फिर से शुरू हो जाएगी। श्राइन बोर्ड के अनुसार जो श्रद्धालु अमरनाथ की यात्रा पर जाना चाहते हैं उनके लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 2 अप्रैल से शुरू होगी। बोर्ड के अनुसार एक दिन में सिर्फ 20,000 लोगों का ही रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। इसके अतिरिक्त यात्रा के दिनों में भी काउंटरों पर जाकर भी पंजीकरण कराया जा सकता है। दोस्तों अमरनाथ यात्रा की गाइडलाइन के अनुसार इस यात्रा पर सिर्फ वही श्रद्धालु ही जा पाएंगे जिनकी उम्र 16 से पैंसठ साल के बीच होगी। अमरनाथ यात्रा 2022 के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट अनिवार्य है। इसके साथ ही यात्रियों को फिटनेस सर्टिफिकेट भी यात्रा के लिए जरूरी किया गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, petrol डीजल प्राइस फिर महंगा हुआ petrol डीजल, जानिए क्या है petrol डीजल के ताज़ा दाम। जी हाँ दोस्तों, जाने petrol डीजल के ताज़ा दाम, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर दोस्तों अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आ रही है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है petrol डीजल के ताज़ा दाम। दरअसल दोस्तों petrol डीजल की कीमतों में रविवार यानी कि 27 मार्च को भी इजाफा रहा। छह दिनों में इस तरह की यह पांचवी बढ़ोतरी है। दोस्तों petrol में आज 50 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई, जबकि डीजल की दरों में 55 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई। दोस्तों इस बदलाव के साथ ही राजधानी दिल्ली में petrol की कीमत अब अंठानवे रुपये इकसठ पैसे प्रति लीटर, जबकि डीजल नब्बे रुपये बयालीस पैसे प्रति लीटर हो गया है। वहीं दोस्तों आर्थिक राजधानी मुंबई की बात की जाए तो मुंबई में petrol एक सौ तेरह रुपये इक्यासी पैसे प्रति लीटर, जबकि डीजल अंठानवे रुपये पांच पैसे प्रति लीटर पर है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, R R box office collection, S S Rajamouli की फिल्म ने किया कमाल, कमाए इतने करोड़। जी हां दोस्तों, निर्देशक एस एस राजामौली की फिल्म आर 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 आखिरकार रिलीज हो गई। बाहुबली टू को पीछे छोड़ते हुए इस फिल्म ने पहले दिन की कमाई में ही बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। भारत और दुनिया भर में भारतीय सिनेमा के इतिहास में अब तक की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म यह बनकर सामने आई। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि ट्रिपल आर ने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के मामले में दूसरे दिन भी इतिहास रच दिया। पूरी दुनिया के बॉक्स ऑफिस पर फिल्म का जादू गजब का रहा। जूनियर एनटीआर, रामचरण तेजा, अजय देवगन और आलिया भट्ट स्टारर इस फिल्म ने दूसरे दिन भी ऐसा कलेक्शन किया कि सुनने वालों को यकीन नहीं हो रहा। फिल्म ने दो दिन में दुनिया भर में 300 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। अपने पहले शुरुआती दिन में 228.50 करोड़ का कलेक्शन दर्ज करने के बाद ट्रिपल आर ने दूसरे दिन एक और शतक लगाया और 108.50 करोड़ की कुल कमाई कर डाली। इसलिए अब फिल्म ने दो दिन में कुल तीन सौ सैंतीस करोड़ की कमाई कर ली है। दोस्तों एस एस राजामौली की ट्रिपल आर पहले ही भारतीय सिनेमा के इतिहास में अब तक के सबसे बड़े रिकॉर्ड का दावा कर चुकी है। तो शीर्ष स्थान का दावा करने के लिए जूनियर एनटीआर और रामचरण स्टारर आलिया भट्ट और अजय देवगन के केमियो के साथ वाली यह फिल्म सबको पीछे छोड़ चुकी है। यहां भारतीय सिनेमा की टॉप टेन सबसे बड़ी ओपनर्स के नाम हम आपको बताते हैं। सबसे पहले नंबर पर है आर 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 एक करोड़। दूसरे नंबर पर है बाहुबली टू, तीसरे पर साहो, चौथे नंबर पर है युद्ध, पांचवें पर है ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, छठवें पर हैप्पी न्यू ईयर, सातवें पे भारत और आठवें नंबर पर है प्रेम रतन धन पायो, जबकि दसवें नंबर पर है बाहुबली फर्स्ट। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अक्षर और ललित के आगे मुंबई पास 104 रन पर छह विकेट गंवा चुकी थी दिल्ली। अक्षर ललित ने 30 गेंद पर 75 रन जोड़कर दिलाई जीत। जी हां दोस्तों, आईपीएल की लोकप्रियता की सबसे बड़ी वजह है कि इसके मुकाबलों में अंत तक यह कहना मुश्किल होता है कि कौन सी टीम जीतेगी। रविवार को दिल्ली और मुंबई के बीच खेले गए मैच में भी कुछ ऐसा ही हुआ। एक सौ अठहत्तर रन के टारगेट का पीछा कर रही दिल्ली ने 13.2 ओवर में 104 रन के स्कोर पर छह विकेट गंवा दिए थे। मुंबई की जीत तय लग रही थी, लेकिन तभी दिल्ली के ललित यादव और अक्षर पटेल ने बाजी पलट दी। दोनों ने सातवें विकेट के लिए 30 गेंदों पर 75 रन की नाबाद पार्टनरशिप कर दिल्ली को यादगार जीत दिला दी। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स ने टॉस जीतकर बॉलिंग करने का फैसला किया था। ओपनर ईशान किशन की इक्यासी रनों की पारी की बदौलत मुंबई ने 170 रन बनाए। इसके बाद दिल्ली बल्लेबाजी करने आई तो मुरुगन अश्विन और बालिस थप्पी ने एक ओवर में दो-दो विकेट लेकर उसे बैकफुट पर ला दिया, लेकिन अक्षर और ललित की जोरदार बल्लेबाजी ने दिल्ली को जीत दिला दी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक करने के लिए एक हफ्ते से भी कम बचा है समय, नहीं कराने पर दस हजार का लगेगा जुर्माना। जी हां दोस्तों, पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कराने के लिए अब आपके पास एक हफ्ते से भी कम का समय बचा है। अगर आपने इकतीस मार्च तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से नहीं जोड़ा तो यह निष्क्रिय हो जाएगा। इनऑपरेटिव पैन का उपयोग करने पर आप पर दस हजार रुपए जुर्माना लगाया जा सकता है। दोस्तों, इस समस्या से बचने के लिए जल्द से जल्द आप पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक जरूर कर ले। दोस्तों, यहां पर हम आपको एक आसान सी प्रक्रिया बताते हैं जिससे आप आसानी से कर पाएंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको इनकम टैक्स की official website income tax dot G O V पर जाना होगा। यहां पर आपको नीचे की तरफ लिखा दिखेगा लिंक आधार स्टेटस का ऑप्शन, जहां पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद अगला पेज खुल जाएगा जहां आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड का नंबर डालना होगा, जिसके बाद में आपको लिंक स्टेटस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते ही स्क्रीन पर आधार कार्ड पैन कार्ड से लिंक है या नहीं इसकी जानकारी आ जाएगी। दोस्तों, वेबसाइट के माध्यम से आप घर बैठे आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करवा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, टेस्ला की इलेक्ट्रिक कारों में खराबी। टेस्ला ने ग्राहकों से वापस मंगाई नौ सौ सैंतालीस कारें, वजह रियर व्यू इमेज डिस्प्ले में है खराबी। जी हां दोस्तों, टेस्ला ने अमेरिका में नौ सौ सैंतालीस इलेक्ट्रिक कारों को ग्राहकों से वापस बुला लिया है। दुनिया के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर ने रियर व्यू इमेज डिस्प्ले के रेस्पॉन्स में देरी की वजह से तीन इलेक्ट्रिक कार मॉडल को रिकॉल करना शुरू किया है। National highway traffic safety administration के मुताबिक कारों के रिवर्स होने पर रियर व्यू इमेज दिखने में देरी हो रही थी। एन ऐसे के मुताबिक रियर व्यू कैमरा डिस्प्ले की देरी ड्राइवर के रियर व्यू को प्रभावित कर सकती है और एक्सीडेंट के जोखिम को बढ़ा सकती है। हालांकि इस परेशानी के बावजूद भी ड्राइवर अपने मिरर का इस्तेमाल करके व्हीकल्स को रिवर्स कर सकता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, टेस्ला कंपनी इससे पहले भी कई बार अपनी कारों को रिकॉल कर चुकी है कुछ छोटी मोटी गड़बड़ियों की वजह से। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पीवी सिद्धू ने जीता महिला सिंगल्स खिताब, फाइनल में थाईलैंड की बुसानन को हराया। जी हां दोस्तों, भारत की महिला बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिद्धू ने स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के महिला सिंगल्स के खिताब मुकाबले में शानदार खेल दिखाया और थाईलैंड की बुसासन को 21-16, 21-8 से हराकर स्विस ओपन का खिताब जीत लिया। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, सिद्धू ने दुनिया की ग्यारहवें नंबर की बुसासन ओगमांगखुरगन को फाइनल में हराकर खिताब अपने नाम किया। यह सिद्धू का वर्ष का दूसरा खिताब था। उन्होंने जनवरी में Syed Modi India international tournament भी जीता था। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, यह बुसानन के खिलाफ सिद्धू की सोलहवीं जीत है। साल 2019 में हांगकांग ओपन में केवल एक बार सिद्धू को बुसानन ने हार का सामना करना पड़ा था। सिद्धू रियो ओलंपिक के फाइनल में गोल्ड मेडल मैच में कैरोलिना मारिन से हार गई थी। सिद्धू ने इस साल जनवरी में लखनऊ में सैयद मोदी इंटरनेशनल सुपर 300 जीतने का कमाल कर दिखाया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पीवीआर और आइनॉक्स हुआ मर्ज, बोर्ड ने लिया बड़ा फैसला। जी हां दोस्तों, देश की मल्टीप्लेक्स इंडस्ट्री में बड़ा बदलाव हो रहा है। देश की यानी कि भारत की दो सबसे बड़ी मल्टीप्लेक्स पीवीआर सिनेमाज और आइनॉक्स लीजर मर्ज हो गया है। पीवीआर और आइनॉक्स कंपनी के बोर्ड्स को आज यानी कि रविवार 27 मार्च को मंजूरी मिल गई। दरअसल दोस्तों, पीवीआर लिमिटेड ने ये जानकारी दी है कि उसके निर्देशक मंडल ने कंपनी में और उसके साथ आइनॉक्स लीजर लिमिटेड के मर्जर योजना को मंजूरी दे दी है। आइनॉक्स के बोर्ड ने भी इस विलय योजना को भी मंजूरी दे दी। इसके बाद यह उम्मीद जताई जा रही कि इस डील के बाद अब फिल्म एग्जीबिशन इंडस्ट्री में कुछ और भी अच्छा और नया देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस मर्जर के बाद पीवीआर और आइनॉक्स लीजर संयुक्त रूप से पूरे भारत में 1500 से अधिक स्क्रीनों के मालिक होंगे। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत का पहला मोबाइल फोन कौन सी कंपनी का था? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि भारत में लॉन्च होने वाला पहला मोबाइल फोन कौन सी कंपनी का था, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन ले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।